सबसे ज़्यादा मोर कॉन्फ्लिक्टिंग वीडियो जो कि आपको अपने माइंड से लड़ना पड़ता है, और वो ये है कि आफ्टर 12th हम कौन सा career चूज करें। हो सकता है ये चीज़ आपको आफ्टर टेंथ भी थॉट आ जाए कि आफ्टर टेंथ कौन सा स्ट्रीम चूज करें, या मोस्टली जो है students को आता है आफ्टर 12th कौन सा career चूज करें, कौन सा कोर्स अच्छा रहेगा, कौन सा college अच्छी रहेगी, कौन सी लाइफ मुझे चुननी चाहिए, कहां पर ज़्यादा पैसा मिलता है। इन चारों पॉइंट पे बात करेंगे एक एक करके। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं जानता हूं आप लोग 10 से ज़्यादा वीडियो देख चुके होंगे और हर किसी में ना एक ही कॉमन आंसर मिलता है। आंसर क्या है? आंसर ये है, जो आपका दिल करे वो लो, आप जिंदगी में आगे बढ़ जाओगे। मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें एक चीज की मिसिंग है और वो ये है कि कनेक्शन फील नहीं होता। ये तो ऐसा हो गया कि हम पर ही छोड़ दिया, पूरी वीडियो देख ली और ऐसा लगा हम पर ही छोड़ दिया। आज की इस वीडियो में मैं आपको डायरेक्ट एकदम दिल से दिल तक बताऊंगा क्या करना है, कैसे करना है, क्या चीजें होती हैं, कहां पर आप फंसोगे, क्या करोगे, वो चीज़ से सब क्लियर करूंगा। सबसे पहले समझिए students को ये आजकल ज़्यादा थॉट्स क्यों आने लग गए हैं, आज की जनरेशन को ज़्यादा थॉट क्यों आने लग गए हैं, क्योंकि आप एक जनरेशन है जो कि मोस्टली जो अप्लाई करते हो वो है जेन जी में। जेन जी जनरेशन जो है, अगर आप समझोगे, मेरी वीडियो नहीं देखी है ज़रूर से जाके देखना। उस जेन जी मैंने बताया कि सारे जनरेशन कैसे कैसे वर्क करती थी। जनरेशन एक्स हो गई, बेबी बूमर हो गई, वाई हो गई, मिलेनियल हो गई, जनरेशन जेड हो गई जो कि आप लोग हो, Gen Z most of the लोग आप लोग उसमें लाई करते होगे, और फिर जेन अल्फा भी नई नई आई है। वो जेन जी को मोस्ट डिप्रेस्ड जो है वो जनरेशन बोला गया है। क्यों बोला गया है, क्यों ये उसको खिताब मिला है, क्यों ये उसको टाइटल मिला है, वो इसलिए क्योंकि इनके पास इंफॉर्मेशन ओवरलोडेड है। यही आपके साथ है, आपके पास इंफॉर्मेशन इतनी सारी है कि आपको समझ में नहीं आ रहा कौन सा career चूज करें। एक तरीके से आपका ये कहीं ना कहीं लगता है कि मोस्ट ऑफ द students जो होते हैं वो दोस्तों को देख के चले जाते हैं। वहीं पर कुछ students होते हैं जो कि आ, सोचते हैं कि ये देखते हैं कि आजकल इंडिया में ट्रेंड क्या चल रहा है, पैसा किसमें ज़्यादा मिलेगा, वो लिया और उसमें चले गए, तो आईटी सेक्टर में चले गए, इस तरीके से जाते हैं। कहीं पर उनको किसी को आंसर कहीं से मिलता है कि नहीं यार पैशन जहाँ पर होता है वो करना चाहिए, तो आखिर चूज कौन सा करे रास्ता। सिंपल सा है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लास्ट में अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा, नहीं तो आप सोचोगे कि इतनी बड़ी बड़ी बातें करने का मतलब क्या है जब आपने खुद पे इंप्लीमेंट नहीं किया। अपनी भी स्ट्रगलिंग लाइफ बताऊंगा, समझ में आएगा कि कितना टफ होता है उस लाइफ से गुजरना। बात कुछ ऐसी है, कोर्स कोई सा भी चूज करो, कभी भी चूज करो, जिंदगी कोई भागी नहीं जा रही। मैं बस आपको ये समझाना चाहता हूँ, जिंदगी कोई भागी नहीं जा रही। हर कोई आपको ये समझाएगा कि जिंदगी भागी जा रही है, टाइम पर चूज नहीं करोगे, बैठो मत रहो, उठो, कुछ करो, ये करो वो करो, दस चीज। मैं आपसे कहता हूं समझना है, एक बार ड्रॉप आउट ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जिंदगी कोई भागी नहीं जा रही है, सोच समझ के बढ़ो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखिए, बिजनेस हो चाहे लाइफ हो, मैटर ये नहीं करता कि पहले किसने स्टार्ट किया रेस को, मैटर ये करता है कौन समझ के स्टार्ट कर रहा है और कौन कितना प्रिपेयर्ड है उसके लिए, ये मैटर करता है। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जियो रेवोल्यूशन क्यों आया? जियो रेवोल्यूशन इसलिए आया क्योंकि पहले से मार्केट में बड़े-बड़े प्लेयर बैठे हुए हैं। कौन है? एयरटेल बैठा हुआ था, वोडाफोन बैठा हुआ था, एयरसेल बैठा हुआ है, बीएसएनएल सबसे बड़ा नेटवर्क बैठा हुआ था। फिर भी, फिर भी ये लोग पहले से बैठे हुए हैं, पूरा मार्केट इन्होंने कैप्चर कर रखा है। लेकिन जियो आया बेहतर तरीके से, पूरे आइडिया पूरे प्लान के साथ आया, आके पूरा मार्केट को डिस्टर्ब कर दिया, मोनोपोली क्रिएट कर दी। अगर आप देखोगे तो एयरटेल ने तो मोनोपोली का वो कर रखा है, केस कर रखा है, मोनोपोली क्रिएट कर दी। जब जागो तभी सवेरा कहानी सुनी है।
ये नहीं कहा पहले जागो फिर सवेरा मिलेगा आपको, नहीं, जब जागो तब सवेरा मिलेगा। पहले जागो तो सवेरा देखने को मिल जाएगा, सुबह सुबह सूरज देखने को मिल जाएगा, ये कभी लाइन नहीं थी। लाइन थी जब जागो तब सवेरा। कहने का मतलब क्या है, आप कोर्स चुनो, आपको जो समझ में आ रहा है आज की डेट में आपको लगता है मुझे ये कोर्स चुनना चाहिए, चुन लो। आपको नहीं समझ में आ रहा है पैशन में चुनना है या पैसे को देखते हुए चुनना है या किस चीज़ को देखते हुए चुनना है, आपको बस ये समझ में आ रहा है मेरे दोस्त इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, मुझे भी उन्हीं के साथ जाना है, आप चले जाओ। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप क्या सोच रहे हो, कैसे सोच रहे हो। मान लेते हैं आपने कोर्स ले लिया और एक साल बाद आपके माइंड में आया और आप वो कहते हैं ना जब जागो तभी सवेरा, आ, एक साल बाद आपको क्लियरिटी आ गई मुझे ये कोर्स लेना ही नहीं था, मुझे कोई दूसरा लेना था। तब आप देखिए कि आप कितना ड्रास्टिक चेंज कर रहे हो। या तो आपको पूरा कैरियर ही चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार क्या होता है बीटेक में जब कोई स्टूडेंट होता है तो बीटेक में इंटरनल ब्रांच चेंज हो जाते हैं किसी किसी यूनिवर्सिटी में, तो वो तो उनके लिए ईजी होता है, तो जब जागो तब सवेरा उनके लिए तो बहुत ईजी है। लेकिन कई बार क्या होता है ये आपको डिपेंड करता है कि आपको एक साल बाद जागोगे, दो साल बाद जागोगे, तीन साल बाद जागोगे, वो समझ कब आएगी, किसी किसी को पांच साल बाद, छह साल बाद समझ में आती है। हिम्मत बस इतनी होनी चाहिए कि जब जागो ना तब सवेरा कर लो, मतलब कि वो स्टेप को उठा लो। हो सकता है आपने कोई एक ऐसा कोर्स चुन लिया हो जो दोस्त से कहे हुए चुन लिया हो, या कोई एक ऐसी चुन लिया हो जो कि आपके पैशन से रिलेटेड हो, बाद में आपको समझ में आ रहा हो कि नहीं यार यहाँ पर नहीं आना चाहिए था, मेरी अब की समझ ये कहती है कि मुझे वहां जाना चाहिए था। तब आप वो देखो कि आपको उस, उस तरफ जाने का कॉस्ट कितना पड़ेगा, उस तरफ जाने का टाइम कितना पड़ेगा। हिम्मत है तो कर लो, हिम्मत है तो वो रास्ता चुन लो। मतलब मान लो आप इस डायरेक्शन में जा रहे हो और बीच चौराहे पे जाके आपको अकल आती है कि नहीं यार यहाँ नहीं आना चाहिए था, यहाँ से राइट जाना चाहिए था, तो अब वहीं से राइट चले जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक साल दो साल लगते हैं, किसी किसी को तीन साल चार साल लग सकते हैं, बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिंदगी भागती भी नहीं है। आराम से कामली डिसीजन लो जब अकल आए। ऐसा नहीं होता कि तुम 12th में मुझे अकल आ जाएगी कि मुझे क्या लेना चाहिए था। जैसे कहते हैं ना बचपन में तुम्हारा क्या बनने का शौक था, पायलट, तो अब क्यों नहीं बन रहे पायलट? अरे बचपन में था पायलट बनने का, अभी 12th में आया तो मुझे लगा इंजीनियर बनना चाहिए तो मैं इंजीनियर बनूंगा। अच्छा अभी फर्स्ट ईयर के इंजीनियरिंग में आ गया, मुझे लगता है कि नहीं यार मुझे डिजिटल मार्केटर बनना चाहिए था या मुझे बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए था, तो बिजनेस स्टार्ट कर लो। जब जागो तब सवेरा। ऐसा नहीं बचपन में सोचा था कि मेरे को पायलट बनना है तो पायलट ही बन के मानूंगा मैं, ये नहीं होता। समझ में आ रही है बात? तो इस तरीके से हमेशा थॉट रखिए कि आप जो भी कोर्स कर रहे हैं, जब आज की आपकी जो भी समझ है ना उसके हिसाब से आप डिसीजन ले लीजिए। बाद में आपकी जब सोच बदलेगी बढ़ेगी तो उसके हिसाब से आप डिसीजन लीजिएगा, दैट्स फॉर श्योर। पर उस टाइम पर एक्शन जरूर ले लीजिएगा, बस इतनी हिम्मत रखिएगा। मैं अगर आप लोगों को बताऊं कि बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं कि एकदम परफेक्ट आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। अरे इतनी समझ में, अगर आपकी अभी इतनी समझ है ना, इतने में एकदम परफेक्ट आंसर नहीं निकलेगा। थोड़ा आगे बढ़ जाओ, आपको लगेगा और इतनी आ गई, फिर और आगे बढ़ो, आपको लगेगा इतनी आ गई। जब आपको लगेगा ना एक मुकाम के बाद कि नहीं अब मुझे करना चाहिए, तब आप कर लेना। मैं आपको मेरा एग्जाम्पल समझाता हूँ, क्योंकि हो सकता है आप लोग ये सोचो कि ये बहुत आसान है बोलना, लेकिन होता कैसे। मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। 12th में मेरे मार्क्स बहुत कम आए थे, 57% आई थी। उस टाइम पर सीजीपीए चलता था, 6.4 आई थी मेरी, मतलब कि 6.2 थी आई थिंक, तो 57% मेरी बनती है।
57 परसेंटेज में मेरे सारे दोस्तों का अपनी अपनी जगह पे college में एडमिशन हो गया, मेरा नहीं हो रहा था। मेरा हो रहा था उन्हीं सेम अगर college में लेना है जहाँ पे मेरे दोस्तों का करना है, जहाँ पे मेरे दोस्तों का हो रखा है, तो मेरे को डोनेशन देनी पड़ेगी। डोनेशन कितनी? 20 लाख 25 लाख दिल्ली में। तो फिर क्या हुआ, मैंने एक कोर्स चुना, इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स चुना। सबसे पहले मैंने अपने पेरेंट्स से बोला कि मुझे एनिमेशन करना है, मुझे गेम्स में काफ़ी शौक है, तो मैं गेम्स का करना चाहता हूँ। मेरे पेरेंट्स ने मना कर दिया, कोई बात नहीं। मुझे समझ में आया कि चलो ठीक है, मैं इतना क्लियरली उनको आंसर नहीं दे पा रहा क्योंकि कन्विंस करना होता है, तो मैं उस वक्त कन्विंस नहीं कर पा रहा, मैं खुद डिप्रेस्ड हूँ कि मुझे दोबारा री रीअपियर करना चाहिएगा 12th, तो मुझे पता ही नहीं है, उतनी क्लियरिटी है ही नहीं। तो मैंने क्या किया, मैंने अपने फादर को बोला कि मुझे सिविल इंजीनियरिंग करनी है, वो करवा दीजिए। मेरे फादर ने करवा दी। तो जहाँ मेरे दोस्तों का हो रहा था मैंने वहीं कर लिया। जब मैं उस college में गया, एक साल मैंने पढ़ाई पढ़ ली, मैंने एग्जाम दे दिया, एक साल बाद मुझे समझ में आया नहीं यार मैं यहाँ नहीं कर सकता। मुझे लगा कि नहीं, मुझे एनिमेशन में ही जाना चाहिए। मैंने अपने पेरेंट्स को जाके बोला, सोचिए मैं ऑलरेडी डोनेशन दे चुका हूँ उसमें एडमिशन करवाने का, जहाँ पे मेरे दोस्तों का हुआ था, डोनेशन दे चुका हूँ, लेकिन एक साल बाद मैंने फेस किया, मैंने वो गट्स रखा कि मैंने मेरे पेरेंट्स को बोला। आप यकीन नहीं मानोगे, आपको लगेगा कि बहुत फाइनेंशियली बैकग्राउंड बहुत मजबूत होगा, नहीं, मेरे फादर ने उसको डोनेशन को देने के लिए अपनी कार बेच दी थी, जो कि हर एक घर का सपना होता है एक कार लेना। वो सेंट्रो कार थी जो कि उन्होंने बेच दी थी। जब वो जा रही थी ना लेते हुए, तो बेचते हुए पापा को कोई दिक्कत नहीं थी, ऐसा था कि मेरा बेटा है कमा के ला के दे देगा, उस टाइम पर तो वो जोश था। लेकिन जब वो गाड़ी जा रही थी ना, मेरे पापा के आंसू निकल गए थे। और वो देख के एक बेटे का जो दिल होता है ना, वो सिर्फ मैं जानता हूँ वो दर्द क्या था। ऐसा लग रहा था कि दुनिया खरीद के दे दूंगा उस टाइम पर, ये जोश था मेरे अंदर। मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ। सोचो इसके बाद भी मैंने एक साल बाद हिम्मत रखी ये बोलने की कि पापा जी मुझे वो ये कोर्स नहीं करना, मुझे नहीं समझ में आ रहा, मुझे मैथ्स नहीं समझ में आता, मैं मैथ्स में बहुत कमज़ोर हूँ। तो मेरे फादर ने बोला फिर क्या करना है? मैंने बोला पापा जी मेरे को एनिमेशन ही करना है। पापा ने बोला ठीक है कर लो। तो मैं अरीना में गया, अरीना मेरे को समझ में नहीं आया, मैंने मैक में गया, साउथ एक्स में मैक इंस्टीट्यूट है, मैं मैक में गया, मैंने एडमिशन लिया। एडवांस डिप्लोमा था, एडवांस डिप्लोमा कर रहा था मैं, 18 महीने का कोर्स था, मैंने 12 महीने किए, 12 या 13 महीने किया था मैंने, 13 महीने की फीस जा चुकी थी, 13 महीने किए मैंने, और 13 महीने के बाद मैंने बोला बाबा जी ये भी नहीं करना मुझे। पापा ने बोला अब क्या हुआ? पापा जी मुझे समझ में नहीं आ रहा, मेरे को ना यहाँ पर वो वाइब नहीं मिल रही। एक तो सारे बड़े बड़े लोग होते हैं जो बी कॉम बी सी ए करके आए हुए होते हैं, ठीक है, तो उनकी मेच्योरिटी लेवल अलग है। मैं कहाँ 12th करने के बाद आया हूँ, मुझे ज़िंदगी में नहीं पता मुझे क्या करना है, और मैं एकदम ऐसे आ गया हूँ बड़े बड़े लोगों के साथ बैठा हुआ हूँ, तो मेरे को समझ में नहीं आ रही बात कि क्या करना है क्या नहीं करना। 12th से कोई करके डायरेक्ट आया नहीं है, मुझे लगा था ये कोर्स है, पता चला ये एक टेक्निकल स्किल्स है जो लोग सीख के कमाना चाहते हैं। तो वो चीज़ें मुझे समझ में आई, मैंने वहाँ पर लैग किया, मुझे कनेक्शन नहीं बिल्ड हो रहा था, मुझे वो मज़ा नहीं आ रहा था। तो मैंने फिर मेरे फादर ने पूछा अब क्या करना है, तो मैं बोलने से पहले ही आंसर लेके गया था कि बाबू जी मास कॉम करता हूँ, क्योंकि मास कॉम में एनिमेशन जो मैंने सीखा है ना वो स्किल्स काम आती है, वो ग्राफिक्स लगाना, लोअर थर्ड लगाना, साइड में वो ग्राफिक्स आना, टेम्पलेट बनाना, ये सब चीज़ें काम आती है, बाबू जी मैं कर लूँगा, मेरे को मास कॉम करना है। तो फिर पापा ने बोला कहाँ से करना है, मैंने बोला पापा जी सिक्की मणिपाल से कर लेते हैं, college नहीं लेता क्योंकि college में पैसे बहुत ज़्यादा लगेंगे और पापा के पास पैसे थे नहीं उस टाइम पर, पापा ने मना कर दिया था। मैंने बोला पापा जी सिक्की मणिपाल से कर लेता हूँ, डिस्टेंस लर्निंग कोर्स है, कर लेता हूँ, कोई इशू नहीं है, कम फीस लगेगी। पापा ने बोला ठीक है कर लो। छः महीने हुए, छः महीने का फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम दिया, देने के बाद समझ में आया ये भी नहीं करना, क्यों, खाली बुक पढ़ रहा हूँ। और जब एग्जाम देने गया देख रहा हूँ सेंटर पे हज़ार लोग मेरे से बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, एग्जाम देने के लिए आए हुए हैं। मेरे को ऐसा लगा यार कहाँ मैं ज़िंदगी में खो के रह गया, मेरे कोई दोस्त नहीं है, कुछ नहीं है यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा।
और आप यकीन नहीं मानोगे, इन चीज़ को करते करते मेरे तीन साल निकल गए। एक साल सिविल इंजीनियरिंग, एक साल एनिमेशन, एक साल से ज़्यादा एनिमेशन था, और उसके बाद छः महीने मेरे निकल गए मास कॉम करने में। तीन साल चले गए मेरे। और मेरे दोस्त जिन्होंने 12th में डिसाइड किया था वो आज थर्ड ईयर में थे और अब अपने आप को सुपर सीनियर्स बोलते थे, क्योंकि वो बीटेक कर रहे थे, सुपर सीनियर मतलब फोर्थ ईयर पे आने वाले थे वो लोग। अब मैं अभी जीरो पे भी नहीं हूँ। फिर मैंने आंसर निकाला कि मुझे शायद से ये सारे चीज़ों को मैंने जो इसमें सीखा सिविल इंजीनियरिंग में, जो एनिमेशन में सीखा और जो मास कॉम में सीखा, इनको कहाँ इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। थोड़ा ही बहुत जो सीखा कहाँ इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, एक ऐसा निकालना जो कि कंप्लीट मुझे ये सारे स्किल्स मैं कहीं ना कहीं उसको यूज़ कर सकूँ। तो मेरी जो सिस्टर है वो कर रही थी उस टाइम पर बी आर्क, बैचलर ऑफ architecture, तो मेरे दिमाग में आया कि वही करते हैं, उसमें सारी चीज़ें आती। तो मैंने मेरे पेरेंट्स से बोला, फादर ने बोला मेरे पास अब पैसे नहीं बचे बेटा, तो मैं कराते कराते मेरे पास पैसे नहीं बचे, एंड ट्रस्ट मी या तो एक दो साल रुक जाओ। लेकिन बात ऐसी थी कि मेरा एज बढ़ चुका था कि मैं वो एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे सकता, अगर इस साल एंट्रेंस एग्जाम नहीं दिया तो मैं कभी नहीं दे सकता। देख रहे हो, अब आपको ऐसा लगेगा जिंदगी भागती भी चाहिए, तीन साल हो चुके हैं, ठीक है, तो इस साल नहीं दिया। तो मैंने मेरे फादर से बोला जी एजुकेशन लोन लेते हैं। एजुकेशन लोन लिया, बड़ी बहुत टफ तरीके से मिला, उस जर्नी पे नहीं जाऊंगा, लेकिन एजुकेशन लोन लिया। एजुकेशन लोन लेने के बाद जब मैं उस कोर्स में गया तो मैं जयपुर में आया, दिल्ली से जयपुर आया, दिल्ली में जयपुर में आके फिर पढ़ाई की मैंने, ठीक है। अब आप समझिए उसके बाद, उसके बाद जब मैं मेरे फर्स्ट ईयर में आया, मेरे सारे दोस्त जो मेरे टेंथ और ट्वेल्थ के जो दोस्त थे वो कहाँ पे आ चुके हैं, फोर्थ ईयर में। मैं कहाँ पर हूँ, फर्स्ट ईयर में। The huge different of three years. आप समझ रहे हो अंदर से कितना खाली फील करते हो। इसलिए मैंने वो शहर छोड़ दिया ताकि मेरे को वो खालीपन फील नहीं हो। मैं अपनी एक, एक अलग जर्नी देखना चाहता था, अपने आप को कहीं स्टैंड आउट करते हुए। मेरे को ऐसा लगा मैं वापस आऊँ ना तो मेरे फादर के लिए कुछ कर दूं मैं, वो मेरे अंदर वो, वो, वो जोश था। तो जब मैं आया, मैं अपनी सेल्फ ग्रोथ की जर्नी पे आया, इसी से रिलेटेड आज ये चैनल भी बना पा रहा हूँ और इसलिए इतना बोल्डली बोल भी पा रहा हूँ। तो जब मैं आया इस चीज़ में और मैंने ये चीज़ की, what I found is, what I found कि जिंदगी में ना पहले जो चला है ना वो बेहतर करेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि आज जितने भी, मैं ये चैलेंज के साथ बोलता हूँ, जितने भी दोस्त थे मैं उनसे डबल कमाता हूँ। जितने भी दोस्त थे, सोचो उनका तो चौथा साल चल रहा था, उसके बाद वो तीन साल और मतलब मेरा पांच साल का कोर्स था, उनका तो चार साल का कोर्स था, उनका चौथा साल चल रहा था, मैं फर्स्ट ईयर में था, मुझे अभी पांच साल की जर्नी पूरी करनी थी। मतलब जब उनका फोर्थ ईयर कंप्लीट होता, मेरा फर्स्ट ईयर कंप्लीट होता, तो मेरे कितने साल बचते, मान लो ये चा-, मेरे चार साल अभी बचते, एक दो तीन चार साल बचते। तो मतलब उनको चार साल का एक्सपीरियंस हो गया है जॉब के अंदर, अगर उन्होंने पहले ही साल से जॉब करनी स्टार्ट कर दी। चार साल का, किसी ने एक साल बात की होगी तो तीन साल का एक्सपीरियंस हो गया जॉब के अंदर। मैं आज उनसे डबल कमाता हूँ। क्या कहने का मतलब है, जिंदगी में जब समझ में आए ना तब एक्शन लेने की ताकत रखो, क्योंकि तब आपके दिमाग में वो नॉलेज आई है। अगर तब आप उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब नहीं करोगे ना, तब नहीं करोगे, तब आप गलत हो। बात ये नहीं है कि 12th में आपको एकदम वो समझ होनी चाहिए थी कि आपको कौन सा कोर्स करना है, कैसे करना है, क्या करना है। बात ये होनी चाहिए थी कि जब आपको समझ में आई तब आपने एक्शन लिया कि नहीं लिया, बात इस पर होनी चाहिए थी।
तो कभी भी याद रखिए, जो पहले स्टार्ट करता है रेस वो जीतेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। जिसने 12th के पहले साल से अपना college स्टार्ट कर दिया और वही आगे ज़्यादा कमाएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। ये चीज़ मैंने आपको जियो रेवोल्यूशन का एग्जांपल लेके दिखा दिया। आप ज़िंदगी के किसी में भी देख लीजिए, चाहे आप ये कहावत ही सुन लीजिए, जब जागो तब सवेरा। आज मैं जिस मुकाम पे हूँ, जब मैंने 5 साल का किया, आज मैं फर्स्ट ईयर में था, मैं फर्स्ट ईयर में उनसे ज़्यादा कमा रहा था, क्योंकि मेरी समझ अलग हो चुकी थी, मेरी नॉलेज अलग हो चुकी थी। एक तो मैं राजस्थान में आ गया था तो मारवाड़ी दोस्त बन गए थे मेरे, मारवाड़ी दोस्त का बिजनेस माइंड होता ही है वैसे ही, नेटवर्क अलग होता है, मेरे को एकदम अलग वो मिला और मिला। तो समझ रहे हो कैसे आपका माइंड वर्क करता है। बस आपको जब अकल आए ना, तब आप एक्शन लोगे, तब आप सही जगह पहुंचोगे। जब अकल आई तब भी आप यही कहोगे नहीं यार अब तो ले लिया है, अब चल लेते हैं, अब ये रास्ता पकड़ लिया, अब कर लेते हैं, तब आप गलत हो, तब आप गलत हो। बस इस चीज़ का ध्यान रखिए। I hope so कि आपको इससे एक मैसेज मिला होगा, समझ में आया होगा। डजेंट मैटर एट ऑल, जो मन करे वो ले लो। आपको लगता है पैशन वाले कोर्स में जाना है, पैशन वाले में जाओ। आपको लगता है पैसे वाले कोर्स में जाना है, पैसे वाले में जाओ। आपको लगता है कि आपको, अ, दोस्तों के पीछे जाना है, आप दोस्तों के पीछे जाओ। क्योंकि हर किसी में ना एक लाइफ लर्निंग भी होगी, हर किसी के अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज है। ऐसा नहीं है कि कोई परफेक्ट पाथ है, क्योंकि जो लोग पैसे के पीछे भागते हैं ना, बाद में पैसे में भी प्रॉब्लम होती है। मैं उसमें फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा कि पैसे के पीछे भागने वाले कोर्स में क्या दिक्कत होती है, उस पर बात करूंगा, बात बहुत अच्छे से समझ में आएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। I hope so कि आपको ये वीडियो बात समझ में आई होगी और दिल तक बात पहुंची होगी कि एक्चुअली में कैसे करना होता है। अपने एग्जाम्पल के साथ समझाया है, आप लाइफ में किसी के साथ भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट पास बस इतना ही बोलूंगा, जनरेशन वाली वीडियो जरूर से देखिए, कैसे जेनजी जो है वो डिप्रेस्ड बनती चली गई, क्यों उनके पास डाटा जो है वो ओवरलोड है, वो सारी चीज़ें अगर आप लोगों को समझनी है मेरी वीडियो जरूर से देखिए। सच सच बताइए कि क्या आप architecture फील्ड से रिलेट करते हैं या architecture की पढ़ाई पढ़ रहे हैं और फिर भी आप एक अकेले प्रोजेक्ट को, अगर मैं रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट की बात करूं, एक अकेले प्रोजेक्ट को ए से लेके जेड तक कंप्लीट ड्राइंग अकेले खुद से नहीं बना सकते? उसका आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि college वाले ये चीज नहीं सिखाते, ए से लेके जेड तक की हायरार्की नहीं सिखाते, कैसे बनाते हैं वो नहीं सिखाते। इंटर्नशिप में भी जाएंगे तो आपको कोई एक ही चीज बार बार करवाई जाएगी, या तो सिर्फ थ्री डी बनवाना करवाया जाएगा या कोई प्लानिंग ही बार बार करवाई जाएगी, लेकिन वो कंप्लीट हायरार्की, वो कंप्लीट ड्राइंग्स की डिटेलिंग कंसेप्ट कोई नहीं सिखाता। So here we guys, being an architect I made this course. Trust me, ये एक अकेला पूरे इंडिया का अकेला एक ऐसा कोर्स है जहां पर मैंने architecture से रिलेटेड बात की है कि एक architect की थॉटफुलनेस कैसी होनी चाहिए, एक architect का थॉट कैसा होना चाहिए डिजाइन करते वक्त। इंजीनियरिंग की कोर्स लेने जाओ तो वहां पर सिर्फ टेक्निकल बातें होती हैं, इंटीरियर की कोर्स लेने जाओ तो वहां पर सिर्फ इंटीरियर डिजाइनिंग की बात होती है। architect के लिए एक अकेला एक ऐसा कोर्स नहीं है आज तक की डेट में। एंड ट्रस्ट मी, इस कोर्स में मैंने आपको ए से लेकर जेड तक की चीजें बताई हैं। एक प्रोजेक्ट के क्या आप अकेले एक प्रोजेक्ट के विद इन अ मिनट दस दस वेरिएशंस दिखा सकते हो, मतलब दस दस तरीके के एलिवेशंस दिखा सकते हो? नहीं, महीनों लग जाएंगे, महीनों लग जाएंगे, सालों लग जाएंगे। अगर आप दस, सौ या दो सौ की अगर बात की जाए कि दो सौ वैरायटी दिखाओ मुझे एक ही प्रोजेक्ट के, इस कोर्स में ये चीज पॉसिबल है with the help of AI tool. कैसे आपको कंसेप्ट बनाना है, कैसे आपको फास्ट पेस पे प्लानिंग करना है, एक ही प्लानिंग छह छह महीने तक करोगे तो दूसरा प्रोजेक्ट लेने कब जाओगे? अगर आपका खुद का बिजनेस है तो दूसरा प्रोजेक्ट लेने कब जाओगे, सोचने वाली बात है। तो फास्ट पेस पे प्लानिंग कैसे करें, कैसे हमारे बीम का जो डेप्थ है वो इतना ही होना चाहिए, 450 ही होना चाहिए, 300 ही होना चाहिए, 600 ही होना चाहिए, कैसे पता चलता है? कैसे आप वो architect वाली अंडरस्टैंडिंग रखोगे? प्लम्बिंग लेआउट में सॉइल पाइप इधर होनी चाहिए और ड्रेन पाइप जो है वो राइट हैंड साइड में होनी चाहिए, ये इंटर स्विच क्यों नहीं हो सकती, ये कौन बताएगा? फर्नीचर लेआउट में हम सोफे को इधर ही रखें, उस साइड क्यों नहीं रखें, ये कैसे पता चलेगा? हर एक चीज डिटेल में इस कोर्स के अंदर 20 घंटे का ये कोर्स है, इस कोर्स में हर एक चीज डिटेल में बताई है। पहले हाथ से बना के बताया है कि ये चीज यहां क्यों होनी चाहिए, क्योंकि हाथ में जो क्लैरिटी रहती है ना, वो ऑप्शंस रहते हैं कि ये यहां पर क्यों नहीं है, वहां पर क्यों है, वहां पर क्यों होना चाहिए, यहां पर क्यों नहीं, वो हर एक चीज बताई है। उसके बाद उसी सेम चीज को टेक्निकल ड्राइंग में कैसे बनाया जाए, कैसे स्ट्रक्चर की ड्राइंग बनाई जाए, कैसे इलेक्ट्रिकल की ड्राइंग बनाई जाए, पढ़ी जाए, एचवीएसी की ड्राइंग, प्लम्बिंग की ड्राइंग, प्लम्बिंग लेआउट, हर एक चीज डिटेल में बताया है। कैसे आप अपने फोल्डर को ऑर्गेनाइज करते हो, कैसे आप एलिवेशंस बनाते हो, कैसे आप एआई टूल 2023 के अंदर यूज में लेते हो, हर एक चीज इन डेप्थ इन डिटेल बताया है। नीचे दिए हुए लर्न मोर बटन पे क्लिक कीजिए और अभी मेरे इस कोर्स को एनरोल कीजिए और आपको हर एक चीज डिटेल में पता चलेगी। एंड ट्रस्ट मी, मैं कोई एड एक्सपर्ट नहीं हूं जो बैठ के एड बनाता रहूं। बाय प्रोफेशन मैं खुद एक architect हूं and I know the real pain कि students को क्या पेन फील होता था, मुझे खुद को क्या पेन फील हुआ। तीन तीन साल, चार चार साल लग जाते हैं एक हायरार्की पता करने में कि एक घर को बनाने के लिए ए से लेकर जेड तक कौन कौन सी ड्राइंग लगती है, कहां कहां पर लगती है, कौन से स्टेजेस में लगती है, कैसे बनाया जाता है, कैसे कंसेप्ट की क्लैरिटी रखे, वो हर एक चीज आपको एक अकेले कोर्स में मिलेगा। नीचे दिया हुआ है लर्न मोर का बटन, वन सिक्स डबल नाइन का आपको इस कोर्स का प्राइस देखने को मिलेगा। एंड जाइए जाके अभी एनरोल कीजिए, क्योंकि ये कोई ऑनलाइन रैंडम कोर्स नहीं है, ये मेरा एक्सपीरियंस है जो मैं आप लोग से शेयर कर रहा हूं architecture से रिलेटेड।